Hello friend, welcome to your channel Gyan for exam. आज से आपके लिए Bihar daroga mains के प्रैक्टिस सेट शुरू किए जा रहे हैं। जैसा कि आपको पता है कि 26 दिसंबर को आपने बिहार दरोगा प्री का एग्ज़ाम ऑलरेडी दे चुके हैं और उम्मीद करते हैं आपके जो रिज़ल्ट हैं वो सही पॉजिटिव रिज़ल्ट हो, यानी कि आप सेलेक्ट हो मेंस एग्ज़ाम्स के लिए और आगे की भी सभी प्रोसेस में। आज से शुरू किया जा रहा है Bihar daroga mains का और ये जो है मॉडल सेट है KBC नैनो बुक की, जो कि एक बेहतरीन बुक माना जाता है। इसमें टोटल 20 मॉडल प्रैक्टिस सेट दिए गए हैं और साथ ही साथ कुछ एक सेट जो है 2018 की जो मुख्य परीक्षा हुए थे उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो आज जो हम यहाँ पर कवर करेंगे वो पहले हम एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को ही कवर करेंगे ताकि आपको समझ में आ जाए कि पीछे के एग्जाम में कैसे प्रश्न पूछे गए थे। पर आगे एग्जाम के प्रश्न को सॉल्व करने से पहले आपको कुछ बेसिक जानकारी दे दें कि आपका जो मेंस एग्जाम होता है इसके दो पेपर होंगे। पेपर वन आपके हिंदी होते हैं और पेपर टू जो होते हैं वो आपके जी के जी एस होते हैं। इसमें कुल आपको दोनों पेपर में 100-100 प्रश्न के 200 नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। दो दो अलग होंगे, 200 नंबर इसके होंगे और 200 नंबर पेपर टू के होते हैं। इसकी सारी डिटेल हमने एक वीडियो में आपको दे दिया है, वो वीडियो आप चाहें तो जा कर के देख सकते हैं या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक दिए गए हैं, आप वहां से वो वीडियो ज़रूर देख लेंगे, पूरी डिटेल में आपको दे दिए गए हैं। अब हम पहले इस वीडियो को देखेंगे और साथ ही साथ आपसे एक सजेशंस भी है, रिक्वेस्ट भी है कि हमारा प्रयास है कि आपको इसके मैथ्स के भी सॉल्यूशन पूरी कराया जाए। इसके लिए ये वीडियो थोड़ी लंबी भी होगी, तो आप हमें कमेंट में अपना सजेशन ज़रूर देंगे और बताएंगे कि क्या इसके जो मैथ्स और रीजनिंग के जो 20 प्रश्न पूछे जाएंगे उसकी सॉल्यूशन पूरी की पूरी कराई जाए या नहीं। आप लंबी वीडियो करीब आपको आधे घंटे 45 मिनट की वीडियो जाएगी मैथ को सॉल्यूशन के साथ करने पर, तो आप हमें ज़रूर बता देंगे कि सिर्फ जी के जी एस के प्रश्न देखना पसंद करेंगे या पूरी की पूरी 100 प्रश्नों को देखना पसंद करेंगे। तो आप ज़रूर कमेंट में बताएंगे और जो लोग नए हैं चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। डेली आपको अब हर एक पब्लिकेशन का, आपको जिस भी पब्लिकेशन जिस भी बुक की ज़रूरत होगी आप हमें कमेंट में बताएंगे, हम उस पब्लिकेशन की बुक और PDF के माध्यम से आपको सारी प्रश्न कराएंगे। तो आइए चलते हैं, आज हम प्रीवियस ईयर प्रश्न को लगाएंगे और प्रीवियस ईयर प्रश्न में देखते हैं कुछ इस प्रकार से प्रश्न पूछे गए थे, तो आप इसे सॉल्व करेंगे और साथ ही साथ हमारा पूरा प्रयास होगा कि हर एक प्रश्न को पूरे बेहतर ढंग से उससे संबंधित सभी प्रश्नों को और सभी आने वाले प्रश्नों को एक साथ समझाया जाए, बताया जाए। तो देखते हैं पहला प्रश्न जो 2018 के मेंस परीक्षा में पूछे गए थे, वह है कि सुनहरा चावल किस रोग के बचाव में सहायक होता है। तो आपने जाना होगा कि जो सुनहरा चावल होता है जो कि विटामिन ए की आवश्यकताओं को पूरा करता है और यह जो होता है गोल्डन राइस के नाम से जाना जाता है और ये जीरोप्थैल्मिया को बचाता है, उससे होने से बचाता है। दूसरा प्रश्न हमारा कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल की अगर हम संबंध करें तो ओजोन परत के संरक्षण से संबंधित है और यह सर्वप्रथम उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में कराया गया था, जो कि 16 सितंबर को हुआ था। इस कारण से ही हम 16 सितंबर को ओजोन संरक्षण दिवस के रूप में भी मनाते हैं। तीसरा प्रश्न है आपका कि टाइफाइड यानी कि मियादी बुखार फैलता है। तो मियादी बुखार जो फैलता है इसको फैलाने वाला मुख्य जो होता है वह है पानी, खाद्य पदार्थ से। अगर हम टाइफाइड बुखार की बात करें तो इसका जो जीवाणु होता है, जीवाणु जनित रोग सैल्मोनेला टाइफी के कारण होता है और ये जो है भोजन और पानी के जरिए एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में यानी कि संक्रमित रोग के नाम से भी यह जाना जाता है। अगला प्रश्न हमारा चौथा कहता है कि निम्नलिखित में से स्वच्छ जल की मछलियां कौन सी है? रोहू, कतला, इलेक्ट्रिक रे या कुत्ता मछली जिसे हम डॉग फिश भी कहते हैं। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एक और दो, यानी कि रोहू और कतला जो है ये स्वच्छ जल या मीठे पानी के जल के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे पांचवा कहता है कि वानिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है। तो वानिकी अनुसंधान संस्थान की जब हम बात करते हैं तो यह देहरादून में स्थित है और इसका उद्घाटन 1921 ईस्वी में किया गया था, ये भी ध्यान में रखेंगे। और ये जो है एशिया में अपने तरह के एकमात्र संस्थान के रूप में भी जाना जाता है। अगला प्रश्न हमारा छह नंबर कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत चोटी भारत में है? अन्नपूर्णा, मकालू, कामेट या मामचा बर्मा। इसे मामचा को नामचा बर्मा कर लेंगे, ये नामचा बर्मा के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर हम देखें तो कामेट पर्वत जो है यह हमारे भारत के उत्तराखंड में स्थित है। जबकि एक और ध्यान में रखेंगे, यहाँ पर कामेट पर्वत है, एक कामेट पहाड़ी भी होती है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट शब्द हमको बता आपको बता रहे हैं। ये कामेट पहाड़ी की जब बात करेगा तो वह अमेरिका में स्थित है। कामेट पहाड़ी अमेरिका में, जबकि कामेट पर्वत भारत में स्थित है। चलते हैं अगला प्रश्न की ओर।
सातवां प्रश्न है कि जापान के योकोहामा शहर में वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में संयुक्त राष्ट्र सदस्य देशों का सम्मेलन जिस संदर्भ में किया गया वह क्या है? योकोहामा शहर उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था और ये जो संबंधित है इसका मुख्य कारण था प्राकृतिक आपदा नियंत्रण से। और इसमें जो है कि एक और आगे चल कर के एक तीसरा इसका शिखर सम्मेलन हुआ था जो कि 2015 में हुआ था और 2015 का जो सम्मेलन हुआ था जापान के ही मियामी प्रांत में हुई थी। कहाँ पर? मियामी प्रांत में। वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखेंगे, आप पूरे 100 प्रश्न को जरूर सॉल्व करेंगे, तभी अभी आपके पास समय है। आप वीडियो को जो भी देखें, जहां भी देखें, जिस भी बुक को पढ़ें और जिस प्रश्न को पढ़ें, प्रयास हमेशा यही होना चाहिए कि अभी हम उसकी पूरी तह तक जा कर के डिटेल के साथ पढ़ें, ताकि उससे संबंधित कोई और भी प्रश्न हमें दिखाई दे तो हम उसे आसानी से हल कर सकते हैं। आठवां प्रश्न कहता है कि भारतवर्ष का नूनमाटी तेल शोधक कारखाना कहाँ स्थित है? तो नूनमाटी तेल शोधन कारखाना जो है यह असम में है। इसकी स्थापना की हम बात करें तो 1 जनवरी उन्नीस सौ बासठ को की गई थी और यह आई ओ सी एल के अंतर्गत काम करता है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के अंतर काम करता है। नौ नंबर की प्रश्न है कि गुलबदन बेगम ने किसके कहने पर हुमायूं नामा लिखा था? हुमायूं नामा जो लिखा गया है यह लिखा गया था अकबर के कहने पर। ध्यान देंगे, गुलबदन बेगम मुगल साम्राज्य का संस्थापक बाबर की बेटी थी और उन्होंने अपने सौतेले भाई हुमायूं का जीवन चित्रण हुमायूं नामा लिखा था, मगर किसके कहने पर लिखा था? तो अकबर के कहने पर लिखा था। सीरी शहर और सीरी का दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? तो सीरी शहर का जो निर्माण है ये कराया गया था किसके द्वारा? अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। सीरी का महल, अलाई दरवाजा, हजार खंभा महल, ये सभी खिलजी वंश के शासक अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा कराया गया था। ग्यारहवां प्रश्न है कि अकबर के पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी में चित्तौड़ आक्रमण के समय वहां का शासक कौन था? तो चित्तौड़ आक्रमण के समय जो शासक था वह था Uday Singh, option number C, और ये 1540 ईस्वी से 1572 ईस्वी तक शासन किए थे और इनकी राजधानी चित्तौड़गढ़ था। और ये किसके पुत्र थे? तो राणा सांगा के चौथे नंबर के पुत्र उदय सिंह थे।
शेरशाह का मकबरा स्थित है। आप आसानी से इस प्रश्न को हल कर सकते हैं कि शेरशाह का जो मकबरा स्थित है वह सासाराम बिहार में ही स्थित है, है ना। आगे अगला प्रश्न कहता है कि कथा सरित सागर के लेखक कौन है? कथा सरित सागर के लेखक की अगर बात किया जाए तो इनका संबंध रहा है सोमदेव से, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। और ये जो है ये शैव ब्राह्मण हुआ करते थे, ये भी ध्यान में रख लेंगे। गुप्तकालीन प्रथम गणितज्ञ व खगोलशास्त्री कौन था? गुप्त काल का गणितज्ञ और खगोलशास्त्री के नाम से जो जाना जाता है वह है आर्यभट्ट। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगर हम बात करें आर्यभट्ट से संबंधित तो ये गणितज्ञ के साथ साथ ज्योतिषविद भी थे और इनकी एक ग्रंथ है आर्यभट्टियम। और इन्होंने यानी कि इनका जो जन्म है ये कुसुमपुर यानी कि वर्तमान का जो बिहार है, बिहार के पटना में जन्म हुआ था, तो इस कारण से इनका संबंध बिहार से रहा है। निम्न में से कौन जैनों के तेईसवें तीर्थकर थे? जैन धर्म में कुल 24 तीर्थकर होते हैं, उसमें से तेईसवें तीर्थकर के नाम जब पूछा जाए तो वह थे पार्श्वनाथ। पार्श्वनाथ जो थे ये तेईसवें तीर्थकर और इनका जो संबंध है सम्मेद पर्वत शिखर से इनका संबंध रहा है। पहला नंबर पे ऋषभदेव थे और आखिरी नंबर पे महावीर स्वामी थे। निम्नांकित में से किसने हिंदी भाषा को भारत की राष्ट्रभाषा के रूप में स्वीकार व पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग किया है? ध्यान देंगे, पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग जो किया गया था स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा किया गया है। जबकि कांग्रेस के रूप में स्वराज की मांग की जब बात करेगा तब हम एक शब्द याद रखते हैं, एक नाम याद रखते हैं, दादा भाई नौरोजी। तो दोनों प्रश्न को समझ के रखेंगे। अगला प्रश्न है कि अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? तो अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष के रूप में सरोजनी नायडू को चुना गया था, जो कि 1925 के कानपुर अधिवेशन से संबंधित हैं। जबकि अगर पूछ ले कि प्रथम महिला अध्यक्ष सिर्फ कौन था तो एनी बेसेंट थी, जो कि 1917 में बनी थी। रविन्द्रनाथ टैगोर ने सर की उपाधि को क्यों लौटाया था? तो इस ये लौटाने का कारण था जलियांवाला बाग हत्याकांड, जो कि 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। इसी समय कुछ और भी उपाधियां लौटाई गई थी, जिनमें राय बहादुर की उपाधि जमनालाल बजाज ने, जबकि केसर ए हिंद की उपाधि महात्मा गांधी ने लौटाया था।
अगला प्रश्न हमारा कि उन्नीस सौ सैंतीस में हुई कांग्रेस मंत्रिमंडल कितने प्रांत में बने? तो उन्नीस सौ सैंतीस में जो हुआ था ये कुल जो पांच राज्यों में पूर्ण बहुमत के साथ कांग्रेस ने चुनाव को जीता था, जबकि साथ ही साथ ध्यान रखेंगे तीन और में उसने गठबंधन के साथ बनाया था। इस कारण से टोटल उसका जो हो जाएगा वो आठ प्रांत में कांग्रेस ने अपना मंत्रिमंडल बनाया था। Option number C. अगला है कि भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना ये किया गया था 1906 में, और डेट अगर पूछ ले तो 30 दिसंबर, 30 दिसंबर 1906 को, और ये कहाँ पर किया गया था? ढाका में किया गया। प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? तो प्रार्थना समाज के संस्थापक जो थे यह थे आत्माराम पांडुरंग, या फिर हम कह सकते हैं कि महादेव गोविंद रानाडे। ध्यान रखेंगे कि प्रार्थना समाज की स्थापना मुख्य रूप से जो है आत्माराम पांडुरंग ने किया था अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में। साथ ही साथ प्रार्थना समाज जो है भारतीय नवजागरण के रूप में जब शुरू होता है तो महादेव गोविंद रानाडे को भी शामिल किया जाता है। मुख्य रूप से आत्माराम पांडुरंग को याद रखेंगे। बाईसवां प्रश्न कहता है कि गांधी की दांडी यात्रा का प्रारंभ किस तारीख और वर्ष है? यानी कि गांधी जी ने जो दांडी मार्च या नमक मार्च के नाम से जो जाना जाता है, इसकी शुरुआत 12 मार्च 1930 में किया गया था, जो कि अहमदाबाद में साबरमती से शुरू किया गया था। और इसका कारण क्या था? तो नमक कानून तोड़ना एवं सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुरुआत करना। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? न्यूनतम जनसंख्या घनत्व की जब बात करेगा तब हमारा सही आंसर हो जाएगा इन सभी में अरुणाचल प्रदेश, और अधिकतम की जब बात करेगा तब हमारा बिहार, है ना। बिहार की जो घनत्व है वह ग्यारह सौ छः है, जबकि अरुणाचल प्रदेश का सत्रह व्यक्ति प्रति किलोमीटर है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का वित्तीयन किसके द्वारा किया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ, और इसका वित्तीयन किसके द्वारा किया जाता है? तो सही आंसर होगा उसके सदस्य देशों के द्वारा। तो ये ध्यान रखेंगे कि जो आईएमएफ है इसकी स्थापना 1945 में की जाती है और इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी होता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है इकोनॉमी को लेकर के कि बेरोजगारी व मुद्रास्फीति की संयुक्त घटक क्या कहलाती है। तो बेरोजगारी और मुद्रास्फीति की संयुक्त घटक को हम जो जानते हैं वह कहलाता है स्टैगफ्लेशन, ऑप्शन नंबर सी। बैंक दर को बढ़ाने का प्रभाव कम हो जाएगा यदि, अगर हम बैंक दर को बढ़ाने का प्रयास करेंगे तो उसका प्रभाव क्यों कम होगा? तो सीआरआर कम कर देने पर वो कम हो जाता है।
सत्ताईसवां है कि निम्न सार्वजनिक उपक्रम में कौन सा महारत्न नहीं है? भेल, गेल, सेल या बीएसएनएल। तो यहाँ पर ध्यान देंगे कि जो बीएसएनएल है ये महारत्न कंपनी में शामिल नहीं है। वर्तमान में ग्यारह महारत्न कंपनी है, ये भी ध्यान में रखेंगे। निम्न में से बहुआयामी गरीबी सूचकांक के संबंध में गलत कौन से हैं? यानी कि बहुआयामी जो सूचकांक शामिल किया जाता है उसमें गलत कौन सा है? तो हमारा सही आंसर हो जाएगा कि प्रत्येक चालन को समान भार दिया गया है, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है उनतीसवां कि भारतीय नियोजन के वास्तुकार कौन थे? तो भारतीय नियोजन के जो यानी कि आर्थिक नियोजन के वास्तुकार के रूप में जो जाना जाता है वह जाने जाते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू। और आर्थिक नियोजन जो संबंधित है इसके बारे में अगर बात किया जाए तो सबसे पहले इसकी चर्चा उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में एम विश्वेश्वरैया ने नियोजित अर्थव्यवस्था नाम से जब पुस्तक निकाला था तब, और उसके बाद उन्नीस सौ अड़तीस में जो कांग्रेस ने पहली बार सर्वप्रथम राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया और जिसके अध्यक्ष के रूप में जवाहरलाल नेहरू थे, ध्यान में रखेंगे। निम्न में से किसकी पहचान क, आ, उनकी पहचान करें जो रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है। रिजर्व बैंक का जो कार्य नहीं है उनमें अगर देखा जाए तो जनता से प्राप्त जमाओं का ब्याज देना ये रिजर्व बैंक का नहीं, संबंधित बैंक का काम होता है। जबकि विदेशी विनिमय भंडारण का संरक्षण, करेंसी जारी करना और नगद आरक्षण का संरक्षण करना ये सभी आरबीआई का काम होता है। आरबीआई जिसकी स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को होता है और हेडक्वार्टर मुंबई में स्थित है। अगला प्रश्न है कि निम्न तिलहन के उत्पादन में वृद्धि का कारण क्या होता है? तिलहन के उत्पादन में वृद्धि के कारण के रूप में पीली क्रांति को जाना जाता है, है ना। श्वेत क्रांति के बारे में आप जानते होंगे, दूध से संबंधित है। नीली क्रांति जो कि मछली उत्पादन से और भूरी क्रांति या उर्वरक उत्पादन से संबंधित है। वीडियो आपको पसंद आ रही है तो एक बार लाइक ज़रूर करेंगे और अपने दोस्तों तक शेयर ज़रूर करेंगे। साथ ही साथ आप से फिर हम कह रहे हैं कि आप एक कमेंट में ज़रूर बताएंगे कि क्या इसके मैथ और रीजनिंग के सॉल्यूशन भी आपको दिए जाएं, क्या आप लंबी वीडियो देखना पसंद करेंगे। कभी-कभी होता है कि लोग जो होते हैं वो छोटे-छोटे वीडियो छोटे-छोटे पॉइंट के पीछे भागते हैं। अक्सर याद रखिए कि जितना डिटेल में आपको गहराई तक जो जानकारी मिल जाए वो जानकारी को समेटिए, तब अपने आप छोटे-छोटे प्रश्न हमेशा आपसे स्वयं सॉल्व होना शुरू हो जाएगा।
तो हमेशा शॉर्टकट के पीछे मत भागिए, हमेशा लॉन्ग ड्राइव पे निकलिए, तो लॉन्ग ड्राइव पे ही मज़े कुछ और होते हैं। चलिए देखते हैं बत्तीस नंबर प्रश्न कहता है कि भारत के किस राज्य में शिशु मृत्यु दर सबसे कम है? तो शिशु मृत्यु दर के रूप में जो जाना जाता है वह है केरल, ऑप्शन नंबर बी, जहां पर सबसे कम है। विश्व व्यापार संगठन यानी कि डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय यानी कि जो जिसे हम विश्व व्यापार संगठन कहते हैं, इसका मुख्यालय के रूप में जो है वह है जिनेवा। और इसकी स्थापना की बात करें तो एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को होता है। और ये जिनेवा कहाँ स्थित है? तो स्विट्जरलैंड में स्थित है। अगला प्रश्न है हमारा चौंतीस नंबर, जो कि रीजनिंग से संबंधित है। आप इन सभी के बारे में कमेंट में बताएंगे, उसके बाद ही हम अगले पार्ट से रीजनिंग और मैथ का सॉल्यूशन भी आपको देंगे। थर्टी फोर का आप चाहें तो आंसर कर सकते हैं, ट्वेंटी एट ऑप्शन डी याद रखेंगे। अगला है थर्टी फाइव की भारतीय संविधान में प्रारंभ में मौलिक कर्तव्यों का प्रावधान नहीं था। संविधान संशोधन द्वारा संविधान के किस भाग में इसका समावेश किया गया है? तो इसका समावेश जो किया गया है वह है भाग चार ए में मौलिक कर्तव्य की चर्चा की गई है। और आपको पता होगा कि यह सरदार स्वर्ण सिंह समिति के कहने पर बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया था। और इसमें अनुच्छेद की अगर बात कर लें तो इक्यावन का क यहाँ पर शामिल होता है। छत्तीस नंबर प्रश्न कहता है कि राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतार है, उक्त कथन किस विचारक का है? तो यह जो विचार है यह मुख्य रूप से जॉर्ज विल्हेम फ्रेडरिक हेगेल जो कि जर्मनी के हैं, जर्मनी के हेगेल का कहना है कि राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतार होता है। संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव को प्रस्तुत किया गया था, कब किया गया था? तो उद्देश्य प्रस्ताव जो कि आगे चल कर के प्रस्तावना बनता है, इसको सर्वप्रथम प्रस्तुत किया गया था तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। किसने? तो जे एल नेहरू ने पेश किया था। अगला प्रश्न है कि स्वाधीनता आंदोलन के दौरान पूर्ण स्वराज के लक्ष्य घोषणा किस वर्ष किए गए थे? तो स्वाधीनता के समय जो लक्ष्य की पूर्ण घोषणा की गई थी उन्नीस सौ उनतीस में किया गया था, ऑप्शन नंबर बी। संविधान सभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के प्रथम अध्यक्ष के रूप में सच्चिदानंद सिन्हा को चुना गया था, क्योंकि 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को अस्थायी रूप से इन्हें चुना गया था और जब परमानेंट चुना जाएगा तब राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था। सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। किस भारतीय शासन अधिनियम द्वारा भारत में ब्रिटिश सरकार द्वारा सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली का प्रारंभ हुआ? तो सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली का जो प्रारंभ किया गया था वह उन्नीस सौ नौ के मार्ले मिंटो सुधार में किया गया था।
अगला है, निम्नलिखित में से क्या भारत का नागरिक बनने के लिए आवश्यक नहीं है? वंशानुक्रम, जन्म, अधिग्रहित संपत्ति या देशीकरण। तो हमारा सही आंसर जो हो जाएगा वह हो जाएगा अधिग्रहित संपत्ति नागरिकता के लिए आवश्यक नहीं है। लोकसभा का अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करता है? तो लोकसभा का अध्यक्ष जो होता है अपना त्यागपत्र लोकसभा के उपाध्यक्ष को ही सौंपता है, जबकि इसकी शपथ दिलाने की जब बात होती है तो लोकसभा अध्यक्ष लोकसभा सदस्य के रूप में शपथ लेता है, ये बात ध्यान में रखेंगे, है ना। और लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के बारे में जो चर्चा है अनुच्छेद तिरानवे में किया गया है। भारत के किस राज्य में द्विसदनीय व्यवस्थापिका नहीं है? बिहार, यूपी, पंजाब, जम्मू और कश्मीर। तो यहाँ ध्यान रखेंगे कि जो सही आंसर हो जाएगा पंजाब में द्विसदनीय व्यवस्थापिका नहीं है। वर्तमान में जो है छह राज्यों में ये शामिल है। कौन कौन से? तो यूपी, बिहार, कर्नाटक, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। जबकि जो पश्चिम बंगाल है यहाँ पर चर्चा की गई है आर्टिकल एक सौ उनहत्तर के तहत इसको बनाया जाता है। जो विधान परिषद जो होती है उसको एक सौ उनहत्तर के तहत बनाया जाता है। प्रश्न है कि कौन से मूलाधिकार केवल भारतीय नागरिकों को उपलब्ध है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इसे ध्यान में रख लेंगे हमेशा के लिए कि अनुच्छेद 15, 16, 19 और 29 जो है ये केवल भारतीयों को ही प्राप्त होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ध्यान में रखेंगे। कौन कौन सी? 15, 16, 19 और 29। अगला प्रश्न है कि सत्य कथन चुनिए। प्रश्न को थोड़ा छोटा कर रहे हैं पेज को ताकि आपको चारों ऑप्शन दिख सके। अब देखेंगे, कहता है कि सत्य कथन चुनिए। तो यहाँ पर पहला कथन है कि राज्यसभा में ग्यारह सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत करता है। और दूसरा कहता है कि प्रत्याशी को उसी राज्य का होना चाहिए जहाँ से वह राज्यसभा का चुनाव लड़ रहा हो। राज्यसभा को भंग किया जा सकता है। लोकसभा में राष्ट्रपति दो सदस्य मनोनीत करते हैं। अब देखिए यहाँ पर अपने आप आंसर एलिमिनेट हो गया कि ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल सही है। राज्यसभा में बारह और ये बाकी कोई भी जो है वो सही नहीं है, ऑप्शन नंबर डी। छियालीसवां प्रश्न कहता है कि सत्य कथन चुनिए। सत्य कथन में पहला कथन क्या है कि वित्त आयोग संवैधानिक निकाय है। दूसरा है कि वित्त आयोग को संसद नियुक्त करती है। तीसरा, वित्त आयोग में पांच सदस्य होते हैं। और चौथा कहता है कि हर छह वर्ष बाद वित्त आयोग अपनी रिपोर्ट पेश करता है। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा कि वित्त आयोग जो है यह संवैधानिक निकाय के रूप में काम करता है, क्योंकि अनुच्छेद 280 में इसका वर्णन किया गया है। बाकी अन्य सभी गलत है।
आगे देखते हैं सैंतालीसवां कहता है कि राज्यसभा में गणपूर्ति हेतु कितने सदस्यों की आवश्यकता होती है। गणपूर्ति होने के लिए हमेशा जो चाहिए वह होता है राज्यसभा के लिए 25, ऑप्शन नंबर ए ध्यान में रखेंगे, है ना, क्योंकि जो राज्यसभा गणपूर्ति के लिए जो सीमा होती है वह एक बटा दस होता है। तो आप लगभग जो कितने राज्यसभा में सीट हैं 250 के आसपास की सीट होती है, इस कारण से उसके 10% 25 होना जरूरी है। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक अभिक्रिया दर पर कोई प्रभाव नहीं डालता है? एंथैल्पी में परिवर्तन, तापमान, उत्प्रेरक या सांद्रता। तो कौन सा जो कारक है वो अभिक्रिया पर प्रभाव नहीं डालेगा? ये छोटे छोटे प्रश्न को ज़्यादा ध्यान रखेंगे, खास करके नहीं है। जब भी आप प्रश्न को सॉल्व करें तो नहीं शब्द आपको दिखे तो पेन पेंसिल से उसको सबसे पहले अंडरलाइन कर लिया करेंगे, ये अक्सर फंसाने का काम करता है। तो हमारा 48 का सही आंसर हो जाएगा एंथैल्पी में परिवर्तन। कार्बन नैनोट्यूब निम्न में से किस संरचनात्मक परिवार का सदस्य है? कार्बन नैनोट्यूब जो संरचनात्मक पदार्थ है ये फ्लोरीन्स के अंतर्गत आता है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर। हमारा कहता है कि कॉपर के किस मिश्र धातु में जिंक नहीं होता? पीतल, जर्मन सिल्वर, बेल धातु या गन मेटल। किसमें जिंक यानी कि जेडन यानी कि जस्ता को नहीं मिलाया जाता है? तो सही आंसर हो जाएगा बेल धातु। बेल धातु में जस्ता का प्रयोग नहीं किया जाता है, है ना। बेल धातु जो है एक प्रकार का कांस्य पदार्थ है और इसमें जो होता है तांबा और टीन का ही प्रयोग किया जाता है। तांबा और टीन यहाँ पर शामिल होते हैं। अगला जो प्रश्न है इक्यावन नंबर कहता है कि फेफड़ों का सफ़ेद कैंसर किसके कारण होता है? तो फेफड़ा में जो सफ़ेद कैंसर होता है ये एस्बेस्टस के कारण होता है, ऑप्शन नंबर ए। संसद की प्राकलन समिति है अस्थाई, अस्थाई, न्यायिक या इनमें से कोई नहीं। तो संसद की जो प्राकलन समिति होता है यह मुख्य रूप से अस्थाई समिति होता है और इसमें कुल 30 सदस्य को शामिल किया जाता है और ये जितने सदस्य होते हैं ये लोकसभा के होते हैं, ये भी ध्यान में रखेंगे। अगला प्रश्न कहता है हमारा कि वित्त आयोग के संदर्भ में गलत कथन को चुने। तो पहला कथन क्या कहता है कि वित्त आयोग द्वारा की गई सिफारिशें राष्ट्रपति पर बाध्यकारी होता है, ठीक है। दूसरा कहता है आ, कि वित्त आयोग के अध्यक्ष पद के लिए योग्यता संविधान से निर्धारित की गई है। आ, तीसरा कहता है कि अभी तक पंद्रह वित्त आयोग का गठन किया जा चुका है। और चौथा कहता है कि संविधान के अनुच्छेद 280 के अनुसार वित्त आयोग का गठन किया गया है। तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि गलत कथन चुनने की जब बात करेगा तो जो गलत है वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बाकी अन्य सभी सही है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
चौवन नंबर की प्रश्न है, ये सभी मैथ के प्रश्न हैं, तो आप को हमने पहले ही बोला कि आप कमेंट में बता देंगे, उसके बाद ही अगले सेट से आपके मैथ के भी प्रश्न कराए जाएंगे। 54 का आप ऐसे आंसर कर लेंगे, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 18। 55 नंबर की प्रश्न जो रीजनिंग का है, रीजनिंग आप सॉल्व कर सकते हैं, सॉल्व करके इसको आप आसानी से बना सकते हैं। लुप्त संख्या ज्ञात करना है तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A eighty one, sorry माफ़ करेंगे, एटी थ्री, एटी थ्री इसका आंसर है। अगला प्रश्न है 56, ये पुनः आपको गलत नंबर याद करना है, ज्ञात करना है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। फिफ्टी सेवन का आप आंसर टिक कर लेंगे, ऑप्शन नंबर सी माता। आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके आराम से इसको बना सकते हैं। फिफ्टी एट, फिफ्टी एट का जो आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी पूर्व में। अगला है फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन को आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाना चाहिए ऑप्शन नंबर सी। सिक्सटी नाइन, सिक्सटी की अगर बात करें तो साठ नंबर का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब आते हैं साइंस का प्रश्न है, कहता है कि निम्न में से किस रासायनिक अभिक्रिया में नाइट्रोजन का अपचयन नहीं होता है। तो इन सभी ऑप्शन को अगर आप देखेंगे तो जो नाइट्रोजन का अपचयन यानी कि एन ओ थ्री में एन ओ जो है इसका अपचयन नहीं हुआ है, option number B. Kyoto protocol का उद्देश्य निम्न में से किसकी मात्रा करना है, यानी कि किसकी मात्रा से संबंधित है, है ना। तो क्योटो प्रोटोकॉल की अगर हम बात करें तो यह ग्रीन हाउस गैस से संबंधित है, ग्रीन हाउस गैस को कम करने से संबंधित है। और ये जो है सर्वप्रथम उन्नीस सौ संतानवे में जापान का शहर है क्योटो, वहाँ पर किया गया था। ऊर्जा का स्तूप यानी कि पिरामिड कैसा होता है? ऊर्जा का जो स्तूप होता है पिरामिड, ये हमेशा जो होता है ये किस ओर से होती है, तो हमेशा उल्टा होता है। परंपरागत रूप से क्रिकेट बैट के निर्माण में किस पेड़ के कास्ट का उपयोग किया जाता है? क्रिकेट बैट में जो किया जाता है वह बिलो बैट होता है, बिलो का पेड़ होता है, ऑप्शन नंबर ए। भारत का राष्ट्रीय पुष्प है। देखिए किस तरह से प्रश्न को दिया है, आ, उसके वैज्ञानिक नाम को यहाँ पर दे दिया गया है, तो ध्यान में रखेंगे। जैसे पहला ऑप्शन है नीलम्बो इंडिका, अन्य ऑप्शन में क्या क्या है, नीलम्बो हिंदुस्तानी, नीलम्बो न्यूसीफेरा, नीलम्बो रिकर्वा। तो नीलम्बो न्यूसीफेरा जो होता है ये हमारा सही हो जाएगा। जब इस तरह से प्रश्न को पूछे तो उसके वैज्ञानिक नाम भी याद रखेंगे। जैसे राष्ट्रीय पशु हमारा बाघ है तो उसका पेंथा टिग्रिस कहा जाता है। आम जो होता है फल हमारा मैग्नीफेरा इंडिका, वृक्ष जो बरगद होता है उसे हम फाइकस बेंगालेंसिस के नाम से जानते हैं। प्रश्न है कि जीव विज्ञान के पिता कौन कहलाते हैं? तो जीव विज्ञान के पिता के रूप में हम अरस्तु को जानते हैं। अगला है कि निम्न में से कौन सा एक कूट फल है? आ, कूट फल के रूप में किसे जाना जाता है? तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ड्रप जो है ये कूट फल के रूप में जाना जाता है।
अगला है कि कीटभक्षी पादप का उदाहरण। कीटभक्षी जो आ, पहला तो ये ध्यान रखिएगा कि कीटभक्षी पादप जो है ये कीट को क्यों खाता है, तो नाइट्रोजन प्राप्त करने के लिए। और ये इसका सही आंसर जो हो जाएगा वह होगा हमारा आ, कौन सा, तो नेपेंथिस, ऑप्शन नंबर बी। 69 है कि निम्नलिखित में से कौन सी शर्त 1813 ईस्वी के चार्टर एक्ट का अंग नहीं थी। यहाँ पर क्या बोला है, नहीं थी। तो 1813 के चार्टर एक्ट की अगर बात करें तो चीन से कंपनी ने चाय व्यापार को सुरक्षित रखा, ये चीज़ गलत है। बाकी अन्य सभी ईस्ट इंडिया कंपनी भारत से व्यापारिक अधिकार आंशिक रूप से समाप्त कर दिया। ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में व्यापारिक अधिकार पूर्ण रूप से समाप्त कर दिया गया। और कहता है कि ब्रिटिश व्यापारियों को कुछ शर्तों के साथ भारत में निवास की स्वतंत्रता दे दी गई। ये सभी में चार्टर एक्ट 1813 का जो अंग नहीं है वह है ऑप्शन नंबर डी, ध्यान में रखेंगे। अब आगे आते हैं। 70 कहता है कि एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है। आपको पता होगा ये साधारण से प्रश्न है कि 9.46 गुने 10 पर पावर 12 किलोमीटर। जब मीटर में पूछते तो यह ध्यान देंगे यहाँ पर ये जो 10 ये 11 सब जगह दिया है वो पहले तो कि उसको 10 कर लेंगे एक प्रकाश वर्ष बराबर, और 10 पर पावर 12 15 मीटर, कितना 10 पर पावर 15 मीटर ये होता है। ठीक है, यहाँ पर ये सब ऑप्शन में जो 1 है उसको 10 कर लेंगे। अगला है निम्न में से कौन सा नियम रॉकेट प्रणोदन में शामिल होता है। तो रॉकेट प्रणोदन में जो शामिल किया जाता है उनमें जो मुख्य नियम होते हैं वह होता है न्यूटन गति का तीसरा नियम, यानी कि क्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया। निम्न में से कौन सा ग्रह सौरमंडल के वैक्यूम क्लीनर की भांति कार्य करता है? तो वैक्यूम क्लीनर के भांति जो काम करता है वह सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति काम करता है। अगला है कि यदि वायुमंडल दाब पारे के छिहत्तर सेंटीमीटर से कम हो तो पानी कितने तापमान पर उबलेगा? तो ये जो तापमान हो जाएगा पानी का उबाल नॉर्मली है कि वो कितना होता है, तो 100 डिग्री सेल्सियस से कम पर। सूर्य व तारों में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? तो ध्यान रखेंगे सूर्य और तारों का जो ऊर्जा का प्रमुख स्रोत होता है वह नाभिकीय संलयन होता है। नाभिकीय संलयन यानी कि हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। पेयजल में निम्न में से किसकी अधिकता के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है? अब देखिए इस तरह के प्रश्न जो है अभी दरोगा मीन्स अभी जो प्री हुआ है उसमें भी इस तरह से संबंधित एक प्रश्न पूछे गए हैं प्री में। और यहाँ पर क्या पूछा है कि ब्लू बेबी सिंड्रोम जो होते हैं किसके कारण होते हैं, तो हमारा सही आंसर हो जाएगा नाइट्रेट, ऑप्शन नंबर डी।
ब्रांडलैंड रिपोर्ट जो सतत विकास के संदर्भ से में है उसका शीर्षक क्या है? तो इसका शीर्षक हो जाएगा option number C, our common future. ये जो है आ, ये उन्नीस सौ सत्तासी में जो संयुक्त राष्ट्र के ब्रांटलैंड आयोग जो था, ब्रांटलैंड कंजर्वेशन या ब्रांटलैंड रिपोर्ट, उससे संबंधित है आवर कॉमन फ्यूचर, यानी कि हमारा साझा भविष्य। ये प्रश्न याद रखेंगे। प्रत्येक वर्ष विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी। और ये कहाँ पर हुआ था? तो पहली बार उन्नीस सौ बानवे में जब विश्व जल दिवस मनाने की घोषणा की गई थी रियो डी जेनेरियो से। मेघालय की गारो पहाड़ियाँ जिनमें निम्न में से किस फसल के उत्पादन के लिए जानी जाती है? तो मेघालय के जो गारो गारो पहाड़ी है वह संतरा के उत्पादन से संबंधित है, क्योंकि यहाँ जो होता है उपोष्ण कटिबंधीय जंगल पाए जाते हैं। भारत में वन नीति उन्नीस सौ बावन का संशोधन कब किया गया? उन्नीस सौ बावन में जो संशोधन किया गया वह हुआ सीधे जाकर के उन्नीस सौ अट्ठासी में, ऑप्शन नंबर डी ध्यान में रखेंगे। अगला प्रश्न है नेफा। नेफा से संबंधित क्या है? तो नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी के नाम से जाना जाता है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और ये जो है स्वतंत्र भारत में उन्नीस सौ बहत्तर तक काम किया था और इसे बनाया कब गया था? तो ब्रिटिश काल में ही बनाया गया था। और नेफा जो है ये बाद में अरुणाचल प्रदेश के रूप में परिवर्तित हो गया। पशुओं की रेड सिंधी नस्ल में से किस से संबंधित है? घरेलू पशु से, यानी कि रेड सिंधी किसका नस्ल है? तो रेड सिंधी जो होता है गाय का नस्ल माना जाता है और ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत से संबंधित है। भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? देखिए कितना कॉमन प्रश्न पूछा है। अभी जो प्री एग्जाम हुआ है आपका पीटी का, आ, उसमें जो पूछा था कि भारत का उत्तरी बिंदु कौन सा है, और यहाँ पर देखिए पिछले साल मेंस में पूछा गया है कि भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है। तो ये सभी प्रश्न जो है कहीं ना कहीं रिलेटेड हमेशा रिपीटेड होते रहते हैं। तो यहाँ सही आंसर हो जाएगा दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट, और उत्तरी बोल देगा तो इंदिरा कॉल। लोनावला जल विद्युत संयंत्र कहाँ स्थित है? तो लोनावला जो क्षेत्र है यह महाराष्ट्र में स्थित है। ये छोटे छोटे स्टैटिक जीके भी आपसे पूछे जाएंगे। कहता है कि भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना 1948 में किया गया था, ये ध्यान रखेंगे। और इसका जो मुख्य अधिकारी होता है वो प्रधानमंत्री होता है और इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है।
आगे देखते हैं, कहता है 85 की नामदफा बाघ अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो नामदफा बाघ अभ्यारण्य जो स्थित है यह सही आंसर हो जाएगा। नामदफा की जब भी बात करेगा तो यह अरुणाचल प्रदेश। अगर आप कभी कंफ्यूजन होते हैं नामदफा में तो ये जो नाम है ये नाम क्या रहेगा, किसी व्यक्ति का अरुण नाम होता है, तो अरुणाचल प्रदेश नामदफा। कभी आपको दम्फा एक दिखाई देगा, फिर एक होता है जो आपको जम्मू कश्मीर में एक अभ्यारण्य है जिसे हम क्या कहते हैं, एक हिमिंग जो होता है, हिमिंग जो कि आपका लद्दाख में है, और दम्पा जो है ये पश्चिम बंगाल में स्थित है। ये दोनों ध्यान रखेंगे। और अगला प्रश्न है कि दक्षिण भारत की सर्वोच्च चोटी, दक्षिण भारत की जो सर्वोच्च चोटी है ये सही आंसर हो जाएगा अनाईमुड़ी। दूसरा जब बोल देगा तो डोडा बेटा, दूसरा जब बोलेगा तब डोडा बेटा को ध्यान में रखेंगे, है ना। चलिए अगला प्रश्न की ओर आते हैं। आगे प्रश्न है कि ये मैथ के सॉरी रीजनिंग के प्रश्न है, इसका आंसर आप चाहें तो आप लगा सकते हैं। एटी सेवन का जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी है। आगे देखते हैं 88 है, 88 भी आप बनाएंगे तो आपको ऑप्शन नंबर ए समझ में आ जाएगा। एटी नाइन है, एटी नाइन भी आपके मैथ के प्रश्न हैं। 89 का आप चाहें तो आंसर कर सकते हैं, 89 का आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नाइन्टी नंबर नब्बे का आंसर जो हो जाएगा आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इक्यानवे की बात करें तो इक्यानवे में आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ये सभी मैथ और रीजनिंग के हैं। टोटल आपको कम से कम 20 प्रश्न आपको मैथ और रीजनिंग के प्रश्न पूछे जाएंगे। 92 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और आगे कहता है 93 है कि पाचन तंत्र का कौन सा भाग एच सी एल स्रावित करता है। एच सी एल स्रावित करने के लिए जो होता है वह आमाशय होता है, ऑप्शन नंबर डी ध्यान में रखेंगे। आगे के प्रश्न पुनः मैथ के हैं, आप इसे सॉल्व कर लेंगे। 94 का, तो 94 का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर है आपका सी, आ, आप इसे बना लेंगे वीडियो पॉज करके। आ, पुनः आगे के सभी प्रश्न जो है मैथ के ही हैं। 95 का आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 96 की बात करें तो 96 का जो आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, समांतर श्रेणी। 97 की बात करें तो 97 का जो आंसर आ जाएगा आपका, ये आंसर ही कुछ इस प्रकार से सही नहीं दिया है इसका, ठीक है, कंफर्म नहीं निकल पाया है, आ, तो इसको आप ऐसे ऑप्शन नंबर सी कर लेंगे। उसके बाद जो 98 है, 98 का जो आंसर है आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 10।
उसके बाद 99 भी है आपके मैथ के, और 99 का जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी। और 100 नंबर का जो प्रश्न है ये जीके के प्रश्न है कि कोलाल पावर विद्युत परियोजना कहाँ स्थित है? तो कोलाल जो है ये गुजरात के गांधीनगर में स्थित है। तो ये थे पूरे आपके 100 प्रश्न। आप इसके PDF भी प्राप्त कर सकते हैं हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप से, आपको लिंक नीचे दिए गए हैं डिस्क्रिप्शन में। आप टेलीग्राम और Whatsapp Group को ज़रूर ज्वाइन कर लेंगे, वहाँ पर जितने भी सेट हम आपको कराएंगे उसके PDF भी आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। तो उम्मीद करेंगे आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको एक अनुमान लग गया होगा कि प्रश्न कैसे पूछे जाएंगे। और हमने जैसा कि आपको शुरू में ही कहा कि आप हमें ज़रूर बताएं कि क्या इसके मैथ सॉल्यूशन कराया जाए या नहीं, तो वो भी आप कमेंट में ज़रूर सजेशन करेंगे। और उसके बाद मिलेंगे कल अगले पार्ट में, जहां पर नए सेट और नए प्रश्नों के साथ हम आपसे मिलेंगे। तो अभी के लिए आपसे विदा चाहेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।